हेलो फ्रेंट्स वेलकम टू मैं चैनल अभी हो रही है एकदम सुबह सुबह टाइम मेरे ख्याल से साड़े तिन चाच पास हो रहा है बठ हम अभी सुबह की छट खायत पर हमें भी जा रहे हैं अभी हम चलते हैं बाद हम लोग जो सकते हैं हम लोग सुबह के तीन बजे उते तो गहीं से एकदम रख्य पर रही होते हैं लोग दिकले तो जो हमारे समान होता है न पूजा का वो तो पहले ही दाए बजे घाट पे जा चुका था तो हम लोग लाश में फिर मैं और में जिख जानी और मेरे हस्पेंड हम तीन लोग लास में निकले तो अभी मतलब हम लोग जा रहे हैं और रोड एकदम सुन सांग था और पीछे अप लोग सुन सकते हैं कि कितने गाने की जो है आवाज बहुत तेज़ते जा रही है तो हम लोग बहुत इंजॉई भी कर रहे थे बिस निम चरब समया लोग जारते हैं राहे है वहाज लोग मेरा घालिया राम से विजिया हूंँ अन्युटि करेंड है तर बहुत दो मुझत इस promise कि मै अराम से दिरी जेरे चल रही था है कि मैं पूरा अच्छे से वीडियो शूट कर सको ह सको और आ अपको मैं तिखा सको है तो तो अरक होता है न उस पर दूद चढ़ाते हैं तो यहां पर मेरे हस्बेंट दूद लेने के लिए शौप की तरफ गया और मैं और मेरी जिठानी हम लोग वेट कर रहे थे तो फिर आप देख सकते हैं रिजर से लोग वगेरा जो होता है अपना पूजा का समाल लेके जा रहे थे तो मेरे हस्बन ने शौप पे से दूद लिया तब तक हम लोग वेट कर रहे थे वैसे देखिया हम लोग दूद ले तुके तो अब मैं जा रही हूं वैसे किस-किस के घर में चट पुजा होता है तो प्लीज कॉमें सेक्शन में जरूर बताना देखिया मैं चट घर में पहुंच गई हूं तो एक दम अच्छा लग रहा था मुझे बहुत ज़्यादा मतल अब देखिये हम ने ये अंदर एंट्री किया ये पहले मेरे हस्बेन गुसे फिर मैं जिठानियम साथ में गुसे बांकि मेरे जिस राल के लोग गया वो पहले जा चुके थे क्योंकि उनको घाट पे पहले पहुंच रहा था समान वग्रा लखना था ना इसलिए देखिये आप लोग कितनी अच्छी से सजा हुआ है और कितनी लब गाना वाना चल रहा है लोग सब देखिये कितनी श्रद्धा भक्ती से एकदम अच्छी से बैठे हुए हैं सबके मन में कितनी श्रद्धा है भक्ती है कितना सुंदर लग रहा है इसने अच्छी से सबने अपने अर्षाल सब सजा के लाए हैं जैसा कि मैंने आपको दिखाया था कि जो हमारा जो शाम का जो चौट पूजा गाट था वही हाटे ये ये लिए ये वो शाम का पूजा था और ये सुबह का पूचा है तो एक तरीके से रात ही कहा सकते हैं इसको क्योंकि अर्डा के टैम जब एक चाफ पूजा करनो बत्बताब है इसमें सिफ चात पूजा होती है और बहुत से लोग वीडियो शूट कर रहे翔े जैसा कि मैंने आपको कल बताया था तो सब लोग अपना वीडियो शूट रेइल वगेरा सब बना रहे थे और पानी बहुत ढंड़ा था तो मुझे बहुत सारे लोग बोल भी रहते हैं कि आज हो पानी में नहीं जा रही थी और मेरे हस्बेन ने भी मुझे बोला था कि पानी में चलो मुझे नहीं जाना था मैंने उनको बोला था कि नहीं मैं पहले वीडियो शूट कर लेती हूँ उसके बाद में बाद में जाओंगी तो अब लोग देख सकते हैं कितना अच्छा नजारा आए ये और मेरे घर के जो लोग हैं वो पहले से ही मतलब पानी में थे वहाँ पे और बहुत इंजॉय कर रहे थे देखिए कितनी अच्छा से सजार रखा है और ये जो पानी में जो दिकर है न वो जो बिहारी होंगे और मेरे वीडियो देख रहे होंगे उनको तो पता है कि वो गन्ना है जो लगा है मकी तो जो जिनको नहीं पता है उनके लिए मैंने बता दिया देखिए और कुछ ऐसा सजा हुआ है ये फिर मैं कैमरा कुछ अपनी तरफ मैंने कर लिया और मैं अपने आपको देख रही थी ये मेरा बाबू है यह मेरी जिठानी का जो बेटा है तो मैं इसकी चाची हूँ तो आप देखिए मैं कैमरा अपनी तरफ कर रही थी बट बार-बार में से आगी पीछे हो जा रहा था बट कोई बात नहीं कि मैंने कभी ब्लॉक बनाया नहीं फर्स टाइम में तो मुझसे थोड़ा मतलब कैमरा कभी अफ्रेंट कभी बैक ऐसा हो जा रहा था तो मैं कन्फूज भी हो रही थी बट कुछ नहीं कोई नहीं जो हो गया कोई नितकत नहीं होता है बहुत इंच्वाइब कर रहे थे और इत बॉस रहे थे निकल रहे थे क्योंकि इस अपना अपने सामान होता है ना वो पानी में जब आखो किसी के घर का मैमबर पानी में घुसा हुआ है उसमें बरत कर रहा है तो इसको सामान पखड़ाने के लिए सब आ रहे है जा रहे थे तो फिर बाद में मैं वहां से उठ गई मुझें नगu ब्हूत ज्यादा पसंद है बहुत ही ज्यादा मतलब अच्छा भी लगता है मुझे और ध्यूंधां से अम लोग बनाते हां इसे शेट पूजाना मतलब मेरे घर में होता है सफ्राव में होता है और फिर देखिए मैं लास्ट में पानी में आ गई क्योंकि मेरे हस्बिन मुझे बोले कि पानी में आ जाओ तो मैं पानी में चली गई तो मैं पानी में खड़ी होकर वीडियो शूट कर रही हूं मेरे हस्बिन मेरे साथ में थे और मेरे फैमिली भी थी तो मुझे बहुत तंडी लग रही थी बट मैंने वीडियो शूट किया आप देखिए कुछ ऐसा नजारा था जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया था यह जो पानी में गन्ने रखे हुए थे यह ऐसा हिल रहा था पट मैं फिर भी क अब को अब लगे तो मुझे इसलिए आपको अच्छा लग तो प्लीज में वीडियो को लाइक शेर और और पार है